असलाम अलेकुम आज हम आपको कीमे के पैटिस के रेसिपी बताएंगे उसके लिए हम लेंगे 400 ग्राम कीमा, आदा किलो आलू, एक अंडा, एक ग्लास पानी, दो टेबल स्पून हरा मसाला, एक टीस्पून लार्ड मिर्च पॉडर, नम्मक, तीन हरी मिर्च बारिक कटीवी और बारिक कटावा हरा दन्या, आलू और अंडे को हम बॉइल कर लेंगे, आलू को बॉइल करके मैश कर लेंगे, कीमे को हम बॉइल करने के लिए रख लेंगे, हरा मसाला डाल देंगे, लार्ड मिर्च पॉडर और नमक, और एक लास पाइन डार कर, स्लो फ्लेम पे कीमे को पकने के लिए रख देंगे, जब पानी खुश को जाएगा, और कीमा पक जाएगा, तो हम चुला बंद कर देंगे, कीमे की पैटिस के लिए कीमे को बॉइल करके तयार कर लिया है, आलू को भी मेश कर लिया है, फिर इसमें नमक डालके मिक्स कर लिया है, हाफ टीज़पून लाल मिश पॉडर लेंगे, अंडे को भी बाडिक काट लिया है, और हरी मिर्च और हरा दनिया, अब हम चीज़ों को मिक्स करेंगे, कीमा डालेंगे इसमें, हरे मिर्च, लाल मिर्च पॉडर, हरा दनिया, अब हम सब को मिक्स करेंगे, अच्छी तरह, नमक आप अपने हिसाफ से डालिएगा, अब हम कीमे की पैटिस तयार करेंगे, अब हम कीमे की पैटिस तयार करेंगे, आदू लेंगे थुरे से, ब्रेट क्रम्स लगाते जाएंगे उस पर, अब इस पर कीमा डालेंगे, कीमा डालने के बाद, इस तरह, पैटिस तयार कर दिये में, अब इसमें अंडा लगाएंगे, अंडा लगाने के बाद, दोरों तरफ अच्छी तरह ब्रेट क्रम्स लगाएंगे, और इस तरह रखते जाएंगे, ग्यारा कीमे के पैटिस तयार कर लिये हैं, इतना कीमा बाकी बच्चा था, तो आप अलू एक्स्ट्रा ले सकते हैं, अब कीमे की पैटिस को फ्राइ करेंगे, ओल गरम हो गया है, अब हम कीमे की पैटिस को फ्राइ करेंगे, प्लेम मेडियम रखनी है अब यह ब्राउन हो चुके हैं अब इसको निकाल लेंगे इसी तरह सारे फ्राइ करेंगे कीवे की पैटी सर्फ करने के लिए तयार है आप इसे अपनी पसंद की चटनी के साथ सर्फ कर सकते हैं